हेलो एब्रिवर्ट कैसे हो आप सब आज मैं आपके साथ इस ब्यूटिफुल डिजाइन की वीडियो शेर करने वाली हूँ इस डिजाइन को आप अपने मन चाहे किसी भी परजेक्ट में डाल सकते हैं यह देखे यह कितना सुंदर कितना प्यारा डिजाइन लग रहा है इसे आप लेडिस के काडिगन जाकिट में जैंस के काडिगन में स्वेटर में जा फिर बच्चों के किसी भी परजेक्ट में डाल सकते हैं यह बहुत सुंदर बहुत प्यारा डिजाइन है तो इसे आपने जुरू ट्राई करना है और इसे बिनाने के लिए जो हमें फंदे चाहि इसे उल्टी तरफ से इसकी जितनी भी रो डलती हैं वो सारी उल्टी उल्टी ही डलती हैं सिरफ सीधी तरफ से ही इसमें हमारे ये डिजाइन बन कर आएगा तो इसे बनाने के लिए स्लाई में यहाँ पर फंदे ले लिये हैं 20 फंदे 20 फंदे लिये हैं मैंने यहाँ पर स् और दो फंदे एस्टिच के तो इसकी फ़र्स्ट रो है जो वो सीधी तरफ से आएगी तो फ़र्स्ट रो सीधी तरफ से पहले फंदे को उतारेंगे उतारने के बाद एक फंदा हम सीधा बनाएंगे ठीक है एक फंदा सीधा बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ करेंगे चार फंदे उल्टे एक दो तीन चार धागा दूसरी तरफ करेंगे एक फंदा सीधा अब इस S-Stitch को छोड़ कर यहां से यहां तक यह छे फंदों गाड़ी जैन है इनी छे फंदों को हमने बार बार रिपीट करते जाना है एक फंदा सीधा चार फंदे उल्टे एक फंदा सीधा दुबारा से इसी डिजैन को रिपीट करेंगे यह एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे अब चार फंदे उल्टे एक, दो, तीन, चार अब यहां पर आपकी रो किस तरह से आएगी देखे ये दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे, ये पूरी रो आपने ऐसे ही बनाते जाना है, ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर से धागा दूसरी तरफ, दो फंदे सीधे बना लेने हैं फिर से चार फंदे उल्टे ऐसे ही करते हुए आपने पूरी रो बनाकर कम्प्लीट कर लेने हैं लास्ट में ये दो फंदे बचेंगे इसमें से एक फंदा सीथा ये डिजाइन का है और ये एक फंदा एस्टीच का इस तरह से करते हुए हमने फर्स्ट रो पूरी ब लाईयां पड़ेंगी ना वो सारी सिंपल ऐसे ही उल्टी उल्टी पड़ेंगे उल्टी तरफ से हमारा कोई भी डिजाइन नहीं आएगा अब सीदी तरफ से हमारी थर्ड रो है इस फर्स्ट पंदे को पहले उतारेंगे फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद अब सीधे फंदे को हमने यहाँ पर इस उल्टे फंदे को आगे लेकिया ना है तो क्या करना है पीछे से स्लाइड डाल देनी है उल्टे फंदे में अब इसे निकालेंगे आगे ले लेंगे यहाँ पर सीधे फंदे को और उल्टे फंदे उल्टे एक दो अब धागा दूसरी तरफ करेंगे अब इस सीधे फंदे को यहां बाहर इस उल्टे फंदे को अंदर लेके आना है तो आगे से पहले सीधे फंदे में इस तरह से स्लाइड डालेंगे निकाला अब इस उल्टे फंदे को पीछे से यहां ले आए इस फंदे को आगे और दोनों को इन ही सीधा बना देंए एक और ये दों अब इस स्टीज को छोड़िये यह यह च्छे पंदों का डिजाइन इनी च्छे फंदों को बारबार हमने रिपीड करना है इस सीधे फंदे को यहां उल्टे फंदे को अंदर लेके आना है तो पीछे से फेले उल्टे फंदे में स्लाइड डालेंगे निकाला अब सीधे फंदे को अंदर ले आए उल्टे फंदे को बाहर ले आए ठीक है अब पहले इसे सीधा बना दिया फिर इसे ऐ से धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ करेंगे अब आगे से स्लाइड डालेंगे सीधे बंदे में निकाला उल्टे फंदे को यह से लेफ्ट इंडिजल में ले लिया इसे आगे ले आए घुमाते हुए ठीक है अब इन दोनों को सीधा बना देंगे अब फिर से यही फंदों को टर्ण करना है तो उल्टे फंदे में पीछे से स्लाइड डालनी है निकाला इसे आगे ले आए इस तरह से इसे अंदर और दोनों को सीधा बना देंगे एक यह दो इस तरह से अब धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ करेंगे अब फिर से इन दो फंदों को हमने ऐसे ही ट्विस्ट करना है सीधे फंदे में आगे से स्लाइड डालेंगे निकाला पीछे से देखे इस फंदे को यहा लेंगे इसे यहाँ पर इन दोनों को इस तरह से यह दो दो फंदे थे जो हमारे सीधे यह दोनों फंदे एक फंदा इधर को ट्विस्ट हुआ एक फंदा इधर को ठीक है ऐसे ही हमने देखे यहाँ पर किया ऐसे ही यहाँ पर और बीच में यह दो दो फंदे हमारे उल्टे आगे अब उल्टी तरफ से फिर से हमने पूरी रो ये उल्टी बना लेनी है इस फर्स्ट फंदे को उतारना है और ये पूरी रो हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है रो फिफ्ट सीधी तरफ से पाच्वीस लाई है हमारी सीधी तरफ से तो इस first फंदे को पहले आपने उतार देना है फिर धागा अपनी तरफ करना है ये एक फंदा हम उल्टा बना लेंगे अब धागा दूसरी तरफ करेंगे अब ये वाला फंदा यहाँ पर ये उल्टा फंदा आगे लेकिया ना है तो पीछे से slide डालनी है उल्टे फंदे में अब निकालेंगे सीधे फंदे को ऐसे ले लेंगे लेफ्ट निजल में इसे आगे से घुमाते हुए ले लेंगे इसी नीडर पर और दोनों को सीधा बना देंगे एक दो ठीक है अब इन दो फंदों को भी ऐसे ही करेंगे तो दूसरे फंदे में पहले स्लाइड डालेंगे ऐ सीधा बना देंगे, एक, दो, इस तरह से, धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, तो देखे ये, एस्टिच को छोड़ेंगे, ये एक फंदा उल्टा बनाया, फिर इसे ट्विस्ट किया, फिर इस फंदे को ट्विस्ट किया, फिर से एक फंदा उल्टा, तो ये छे फंदो दूसरी तरफ फिर से ये पहले फंदे को पीछे और दूसरे फंदे को आगे लेके आना है तो पीछे से पहले दूसरे फंदे में सलाई डाली निकाला अब इस पहले फंदे को आगे से सलाई में ले लिया अब दूसरे फंदे को आगे लिया और इन दोनों को सीधा बना दिया अब इस पहले फंदे को अंदर और दूसरे फंदे को बाहर लेकियाना है तो इसे आगे से स्लाइड डालेंगे इस तरह से निकाला अब इस दूसरे फंदे को ले लिया पीछे और आगे से ले आए इस फंदे को आगे और दोनों को सीधा बना देंगे इस तरह से धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ करेंगे अब फिर से इस उल्टे फंदे को अंदर सीधे फंदे को बाहर लेगाना पहले उल्टे फंदे में पीछे से स्लाइड डाली निकाला अब सीधे फंदे को यहाँ पर ले आए आगे पीछे और उल्टे फंदे को आगे लियाए और दोनों को सीधा बना दिया इस तरह से सीधे फंदे हमारे दिखिए ऐसे खुल गए है उल्टे फंदे ये चार फंदे हमारे अंदर आगे है ठीक है अब फिर से इजनी फंदों को ट्विस्ट करेंगे सीधे फंदे में आगे से स्लाइड ड सीधा बना दिया, धागा अपनी तरफ करेंगे, लास्ट में ये एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बना लेंगे, अब 6th row हमारी उल्टी तरफ से जो पूरी हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है, 6th row हमारी ऐसे ही उल्टी उल्टी आएगे, रो सेवन सीधी तरफ से फर्स्ट फंदे को उतारेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे एक दो धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे एक दो धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे अब ये ही छे फंदों की डिजाइन को पूर इस लाई में हमने रपीट करना है दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे अब दोबारा से रपीट करेंगे तो देखें क्या करेंगे दो फंदे उल्टे अब धागा दूसरी तरफ करेंगे दो फंदे सीधे अब धागा अपनी तरफ करेंगे अब ये डिजाए रो आपकी ऐसे डलगी देखिए ये चार फंदे उल्टे दो फंदे सीधे चार फंदे उल्टे दो फंदे सीधे ऐसे ही ये एक दो तीन ये चार फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ ये दो फंदे हमारी गेवल वाले ने सीध्य दिखाई दे रहे हमें इने सीधा बनाएंगे फिर धागा अपनी तरफ करते हुए आपके चार फंदे उल्टे आएंगे और यह लास्ट में हमारे पास जो फंदे बचेंगे दो उल्टे और एक सीधा इस तरह से करते हुए आपने यह पूरी रो बना उल्टी बना लेंगे रो नाइन सीधी तरफ से फर्स्ट फंदे को उतारेंगे धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे ये बिल्कुल हमारी रो नाइन सैवंथ रो की तरह बनेगी बि दो सीधे धागा अपनी तरफ ये एक दो तीन चार फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ दो फंदे सीधे धागा अपनी तरफ ये लास्ट में दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा इस तरह से करते हुए ये पूरी हमने नाइन्थ रो बनाकर कम्प्रीट कर लेनी है अब 10 रो मारी 10 वी संधोएफ से उल्ते तरफ से पूरी हमारी उल्ते बना लेगे अब जैसे ये डबी हमारी ऐसे करके खुली थी न ये डबी को आपने बंद करना है तो उसके लिए देखे क्या करेंगे फर्स्ट र्लपो उतारेंगे ये 11 वी संथे हमारी लेगे लाति एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे, अब धागा दूसरी तरफ करेंगे, अब ये वाला सीधा फंदा यहाँ पर ये उल्टा फंदा हमने अंदर लेना है, तो इस तरह से आगे से स्लाइड डालेनी है, पहले सीधे फंदे में निकाला, पीछे से उल्टे फंदे को लिया स्लाइ में सीधे को यहाँ ले आए, अब इन दोनों को सीधा ही बना लेना है, एक और ये दो, इन दो फंदों को ट्विस्ट करने के बाद, अब इस सीधे फंदा और उल्टा फंदा इन दो फंदों को भी ट्विस्ट करना है, हमने पीछे से पहले उल्टे फंदे में ऐसे डाली निकाला अब सीधे फंदे को यहां पर ले आए उल्टे को यहां पर और दोनों को सीधा बना दिया एक और यह दो इस तरह से धागा अपनी तरफ करते हुए यह एक दो फंदे उल्टे धागा दूसरी तरफ करेंगे अब सीधा फंदा यहां उल्टा फंदा यहां पर आ तो आगे से स्लाइट डालेंगे ऐसे सीधे फंदे में निकाला application 우ंटा फंदा हम उल्टा फंदा हमने यहां से ले आए सीधे फंदे को आगे कर दिया और इन दोनों को ये एक ये दो सीधा बना देंगे अब फिर से सीधा फंदा यहां पर उल्टा फंदा यहां लेके आएंगे तो ऐसे स्लाइड डाली उल्टे फंदे में सीधे फंदे को ले लिया पीछे यहां पर और उल्टे फंदे को आगे ले आए पीछे से अब इन दोनों फंदों को हम सीधा बना देंगे यह एक यह तो अब धागा अपनी तरफ फिर से ये दो फंदे उल्टे फिर धागा दूसरी तरफ अपने फिर से वो ही हमने ये पूरी स्लाइमे ऐसे ही आपने डिजाइन को डालते जाना है देखिए इन दो फंदों को खोल लिया है हमने उल्टे हमारे पास 4-4 फंदे थे अब 2-2 रहेगे क्योंकि 1 फं यहां पर अंदर आ गया है और एक फंदा हमारा यहां पर अंदर आ जाएगा तो बीच में यह दो दो फंदे रह गए है अब यहां से आगे से स्लाइड डाल ली हमने सीधे फंदे में निकाला अब पिछे से इस फंदे को यहां पर ले आए आगे ले आए इसे और दोनों इसे यहां, और दोनों को हमने सीधा बना लेना है, एक और ये दो, अब धागा अपनी तरफ, लास्ट में ये एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा, अब उल्टी तरफ से ये हमारी डिजाइन की बारवी रो है, जिसे हमने पूरा ऐसे ही सिंपल उल्टा उल्टा बना लेन रो 13 सीधी तरफ से, पहले फंदे को उतारेंगे, फंदे को उतारने के बाद, अब फिर से हमने पंदों को ट्यूस्ट करना है, इस फंदे को यहां, उल्टे फंदे को उंदर लेकिया नहें, तो आगे से पहले इस फंदे में इस तरह से स्लाइड डालेंगे, निकाला पीछ पिछे से इस फंदे को यहां और इसे यहां ले आए पहले इस फंदे को हमने सीधा बनाया धागा दूसरे फंदे को भी सीधा ये दोनों फंदे हमने ट्विस्ट किया हैं दोनों फंदों को सीधा बनाने के बाद फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे अब दो फंदे ये से इन फंदों को ट्विस्ट करेंगे उल्टे फंदे को अंदर ले आएंगे सीधे फंदे को बाहर करेंगे तो पीछे से पहले आपने स्लाइड डालेनी है इस फंदे में उल्टे फंदे में अब सीधे फंदे को आगे से हमने ऐसे ले लिया उल्टे फंदे को अंदर ले आए और दोनों को हमने सीधा ही बना लेना है ये एक ये दो इस तरह से ठीक है अब फिर से सीधे फंदे को यहां ले लिया निकाला उल्टे फंदे को लिया यहां दोनों को सीधा बना लिया इस तरह से एक दो देखे ये डब्बी जैसे हमने यहाँ पर इस तरह से खोड़ ली थी ना ये डब्बी यहाँ पर हमने बंद कर ली अपनी डिजाइन सेम टू सेम वैसे ही हमारा चलता जाएगा डिजाइन बिलकुल मुश्किल नहीं है अब धागा अपनी तरफ दो फंदे ये उल्टे धागा दूसरी तरफ करेंगे अब फिर से सीधे फंदे को यहाँ उल्टे फंदे को अंदर लेके आएंगे पीछे से स्लाइड डालेंगे इस फंदे में निकाला अब इसे यहाँ पर और उल्टे फंदे को आगे ले आए दोन यह जुब स renown को सेथा ही बना लेना है एक दो अब धागा अपनी तरफ करते हुई यह फंदे उल्टे। धागा दूसरी तरफ पीछे से स्यक्ड़न्द दालेंगे इस उल्टे फंदे में ठीक है, अब आगे से यह सीधे फंदे को उल्टे को भार ले, दोनों को सीधा बना दिया एक तो ये लास्ट का फंदा भी सीधा ऐसे करते हुए ये पूरी 13 रो हमने बनाकर कम्प्लीट कर ली है अब 14 रो बनानी है हमने 14 वी सलाई उल्टी तरफ से जो पूरी हमारी उल्टी-उल्टी ही आएगी इस तरह से अब रो 15 सीधी तरफ से देखिए फर्स्ट फंदे को उतार देंगे उतारने के बाद ये एक फंदा हम सीधा बनाएंगे धागा अपनी तरफ करते हुए चार फंदे उल्टे एक दो तीन चार अब धागा दूसरी तरफ एक फंदा सीधा अब ये देखिए यहाँ पर हमने जो एस्टिच को छोड़िए ये छे फंदों का डिजान है जैसे हमने फर्स्ट रो में डाला था वही रो हम यहाँ पर डा रहे हैं देखिए फिर से ये एक फंदा सीधा ये बीच में आगे आपकी दो फंदे सीधे धागा अपनी तरफ ये चार फंदे उल्टे एक दो तीन चार धागा दूसरी तरफ फिर से ये दो फंदे सीधे धागा अपनी तरफ चार फंदे उल्टे एक दो तीन चार अब धा दूसरी तरफ लास्ट में ये एक फंदा सीधा ये एस्टिच का फंदा भी सीधा ऐसे करते हुए हमने 15 रो पूरी पंदरवी स्लाई बना कर कंप्लीट कर ली है अब रो 16 सोल वी स्लाई हमारी उल्टी तरफ से पूरी उल्टी आएगी जिसके बाद इसे फर्स्ट रो से आपन पर उन दो फंदों को हमने ऐसे खोल लेना है पहले यहां पर खोला तो यहां पर दिखिए दो फंदे हो गई हमारे फिर यहां से खोला तो फिर से यहां पर दो फंदे हो गई हमारे डिजाइन सेम टू सेम वो ही है वैसे ही सेम आपने उसे बनाते जाना है एक बार समझ गए ना फिर तो बहुत असान लगेगा आगे आगे आप इसे रिपीट करते जाएंगे ना इस तरह से ये डिजैन आपका बन कर आएगा बहुत सुंदर बहुत प्यारा डिजैन है जुरूर ड्राई कीजिएगा ठीक है तो अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्स कर लीजिए वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कूल मत भूलिएगा मैं फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में बाबाई हैव आ नाइस डेए